हैलो मित्रो हूं डॉक्टर राजिंद्र देशाइग गाईनेकोलोजिस्ट एन आईवीफ स्पेस्यालिस्ट लावी रोयो छु तमारा माटे इनफर्टिलिटी विशेनी सम्झा इनफर्टिलिटी विशे नी सम्जणना पार्ट वनमां आपने जोई उके इनफर्टिलिटी शू छे अन शा कारणे थाये आ पार मां आपने सम्जी शू के एना उप्चार माटे शू आम तो यंदत्वना उप्चार माटे घणि बदी पद्धती हो छे तेमानी एक पद्धती छे Timed Intercourse जनरली स्त्रियों नुझे मासिक चक्र होई छे ए अठिया विस्ती 35 दिवस नू होई छे आना थी जो वधारे के उचा दिवसो होई तो पहला तो मासिक चक्र नी रेगुलरिटी करवी पड़े मासिक चक्र ना बध्धाज दिवसो सारा होता नथी मासिक चक्र ना वच्चे ना अमुक चार्थी 5 दिवसो एवा सारा के फर्दरूप होई छे कि जो ए समय दर्म्यान कपल्स सबंद राखे तो आपने ए सबंद ने प्रेग्ननसी मा कनवर्ट करी शक्ये आपने ए लोकोने जड़प्थी प्रेग्ननसी आपे शक्ये जे दर्दियोंने आ पद्धती थी प्रेग्ननसी ना रे एमना माटे बिजी पद्धती छे आई यू आई एटले के इंट्रा यूटेराइन इनसेमिनेशन आई यू आई नू आ अंग्रेजी वर्जन ची गुजराती मा आपने एने विरिये नू इंजेक्षन पण कई है विरिये ना इंजेक्षन मा ज्यारे पूरुष अने स्त्री एक बिजानी नजीक आवे अने सबंद राखे एनो मतलब क्यारे इवो ना थाए के पूरुष ना बीज अने स्त्री ना बीज पन मिलन थाए तो विरिये आई यू आई मा पूरुष बीज अने स्त्री बीज नू मिलन थाए अने एमा थी गर्ब बनी शके ए माटे मैक्सिमम परिबड़ों नो संयोग करवामा आवेज तो आप अद्धती मा सोनोग्राफी नी तपास गरा स्त्री ने जारे बीज परिपक्व अने सारू थाए तो यारे स्पेसिफिक इंजेक्शन के जहने HCG केवाई ए इंजेक्शन आपी ने अमुक चक्कस टाइमें बीज छुटू पड़ी शके तीवी अमें व्यवस्ता करिये छी है अने जे टाइम दर्म्यान स्त्री नू बीज छुटू पड़े ते टाइम दर्म्यान पूरुष नू विरिया लेए लेबोरिटरी मा एनू शुद्धी करण करिये पूरुष ना विरिया मा स्वय सोटका बदू सारूज होई एवू जरूरी नथी पूरुष ना विरिया मा जे अशुद्धियों होई एन लेबोरिटरी मा आमें शुद्धी करण करिये अने जे सारो पार्ट होए, जे सारा पूरुस बीज होए तैने गरबशनी थेलीमा एक नानी नरि दवारा गरबशनी थेलीमा मुकी दहियह ते जे टाइम में स्त्रिनू बीज छोटपड़ियू होए छूटू पड़ियू होए और एज टाइमे सारा पूरुस बीज आपड़े गरबाशनी थेले मां मुखिये तो पूरुस बीज और श्त्री बीज ने मलवानी शक्यता वदी जाए और एनू फलन्थवानी शक्यता वदी जाए आने अमें साधी भासा मां IUI करिये छिए कहिए अने आना थी प्रेग्नसी रेवानी शक्यता मां घणो वदारों थाई शक्ये जे कपल्स ने साधी रिते प्रेग्नसी रेती ना हो एकले के कुद्रती रिते प्रेग्नसी रेती ना हो तेवा दर्दियोने IUI ना पद्धती ना त्रॉन्थी 6 मैना नी सारवार आपिये तो प फर्टिलाइजेशन के जने साधी भासा मां गुजराती मां आपने टेस्ट्टू बेवी कही है जी आप बद्धती व्यंधत्वना दर्दियों मांटे खुबज आशिर्वाद रूप छे अन्ने जे व्यंधत्वना घणा खरा दर्दियों के जमना पूरुष्णा वीरियमा श पकलिक पड़ती हो एक घणा लामबा समय थी तेवा दर्दियों मांटे पुण आप अद्धती खुबज आशिर्वाद रूप छे तो आप अद्धती मां जनरली हमें शू करता होई है कि स्त्री ने होर्मोन्स ना दस्ती बार दिवस इंजेक्शन आपिए तेना थी हमें ए आज ए गर्ब छे एनने अमें लेबोरिटरी मां 3-5 दिवस सुधी राखी शक्ये अन्ने आ गर्ब ने 3-5 दिवस ना अंते एक नानी नडी द्वारा गर्भाशरी नी थेली मां मुकी देए आने साधी भाषा मां आपने आईवी एफ कहिए छी अवे आज ए गर्बने पोशन मेडवानँ अन्य विकास करवानु ए एने पूतानेज करवो पडे एमा कोई पद्धती काम हावे नै जो घर्ब गर्वाशरी ने थेली मां सारी द कोशन मेडवे तो कपल्स ने प्रेगनसी रही जाए अन्य जो घर्ब पोशन मेडवी ना शके तो सारवार फैल कि 10 दर्दी ने तमें ट्राय करो IVF नो कि जने घणा लांबा समय थी इनफर्टिलिटी होए तो एवा त्रणथी पांच दर्दियों ने पहली वार मां प्रेग्ननसी रही जाए अवे जहने पहली वार प्रेग्ननसी नथी रही एने बिजी वार आ सेम पद्धती करो तो प्रेग्ननसी नाज रहे एवु नथी घणा दर्दी अमने पूछता होए कि साई पहली वार मां 100-100 टका रही जाशे तो आएक फॉल्स विलिप छे एक मीत छे एवु ना होई पहली अने बिजी हार ना ज रहे एव पंड नथी बिजी हार तम्हे प्रय अपर्येतना करो तो सेम पहली वखत मां 30-50 टका चानसिक्स झें बिजी वार करो तो जह दर्दीओं पहली वार मां ढर्यूने ना रही थे इस enemटली बज़ी तुन क्यूद वार आपधदती अपना वह आ झाल झाल झाल